Good morning students, this is your English teacher Rajneekant Singh. आपको अभी अभी फर्स्ट चैप्टर का जो सेकंड पार्ट है उसकी जो पोयम है the road not taken और उसके लेखक रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं। इसका explanation हिंदी में और इसके क्वेश्चन आंसर्स मैंने आपको भेजे हैं, लेकिन मैं अपनी तरफ से भी थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि ये जो कविता है ये बात करती है हमारे जीवन में हम किस प्रकार से निर्णय लेते हैं या विकल्पों का चुनाव करते हैं, ये कविता उस पर डिपेंड करती है। जैसा कि इस कविता में लेखक कह रहा है कि वो सीधे रास्ते पर चलते हुए आखिर में एक ऐसे जगह पर आ जाता है जहाँ पर उसको दो रास्ते दिखाई दे रहे हैं और उसको जाना कहाँ है उसको समझ में नहीं आ रहा है। तो ऐसा में एक रास्ता जिसको वो देखता है वो रास्ता कई लोगों के द्वारा यूज़ किया जा जा चुका है, कई लोग उस रास्ते पर जा चुके हैं, तो वो रास्ता बिल्कुल साफ़ है। उस रास्ते में कोई घास, कांटे या झाड़ियाँ वगैरह नहीं है, वो रास्ता बिल्कुल साफ़ है, एक क्लियर वे दिख रहा है या एक साफ़ पगडंडी की तरह है। वहीं लेखक देखता है कि जो दूसरा रास्ता है वो ऊंची घास भी है वहाँ पर और झाड़ियाँ भी हैं, और इसका मतलब ये है कि उस रास्ते पर कोई गया नहीं है। तो ये एक प्रतीक के रूप में कवि हमको समझा रहा है कि जब हम डिसीजंस लेते हैं, जब हम निर्णय लेते हैं, तो कई बार हम वही निर्णय लेते हैं जो कई लोग पहले ले चुके हैं या उस रास्ते पर चलते आए हैं। तो लेखक ये समझाना चाह रहा है कि वो जो दूसरा रास्ता है जिस पर अभी तक कोई गया नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो रास्ता गलत है या वो रास्ता कहीं पहुंचता नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि उस रास्ते पर जाने का रिस्क अभी तक किसी ने लिया नहीं है। तो लेखक हमको यही कहता है कि निर्णय हम दूसरों से प्रभावित होकर के न लें, स्वयं की सोच से, स्वयं के विवेक से काम लें और हमारे जीवन में हम निर्णय लें।